नमस्कार दोस्तों, हम आप सबका स्वागत करते हैं हमारे चैनल पर knowledge house में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बने रहिए जानने के लिए बेहद रोमांचित कर देने वाली जानकारी। जब भी बात वफादारी की होती है तो कुत्ते का ख्याल हर किसी के मन में दौड़ने लगता है। लेकिन क्या आप इस बात से वाकिफ हैं कि दुनिया में कुत्तों की कुछ ऐसी खतरनाक नस्लें भी हैं जो दिखने में शेर और बाघ जैसे खतरनाक होते हैं और वे इंसान की जान तक ले सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम दुनिया के छह ऐसे खूंखार कुत्तों के नस्ल के बारे में आपको बताएंगे जिन्हें घर में पालना तो दूर, आप इनके पास से गुजरना भी नहीं चाहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Number six, wolf hybrid. Wolf hybrid नस्ल भेड़ियों से ताल्लुक रखती है, इसके लिए इनका नाम वोल्फ हाइब्रिड रखा गया है। ये नस्ल कुत्ते और भेड़िए की क्रॉस ब्रीड से पैदा हुई है। ये यूरोपियन और जर्मन देशों में पाए जाते हैं। इनका वजन 36 से 56 किलो के बीच होता है। इनकी हाइट 15 से 110 सेंटीमीटर होती है। ये इतने खतरनाक होते हैं कि इनके काट लेने से कभी-कभी जान से भी हाथ धोने पड़ जाते हैं। आंकड़ों की माने तो उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ अंठानवे के बीच इस प्रजाति के कुत्तों के काटने से अमेरिका में 14 लोगों की मौत हो चुकी है। Number five, dogo argentino. इसकी लंबाई 70 सेंटीमीटर और वजन 45 किलो तक होती है। ये अर्जेंटीना में पाया जाता है। ये बेहद खतरनाक कुत्ता माना जाता है। इसे यूके और इसके आसपास के देशों में पूरी तरह से बैन किया गया है। ये 9 से 15 साल तक ही जीते हैं। हो सकता है ये बात सुनकर आपके होश उड़ जाएं कि ये कुत्ता जंगली सुअर का शिकार अकेले कर सकता है और ये पांच मिलकर एक शेर का शिकार करने में भी निपुण होते हैं। Number four, Doberman. इसे वफादार और सुपर इंटेलिजेंट कुत्तों की श्रेणी में रखा गया है और इनका वजन 34 से 45 किलो के बीच होता है। ये बेहद खूंखार और खतरनाक होते हैं जो अपने शिकार को तब तक नहीं छोड़ते जब तक उसके शरीर को पूरा नोच न दें। ये सिर्फ अपने मालिक के वफादार होते हैं और अगर इन्हें किसी दूसरे से खतरा लगता है तो ये बड़ी फुर्ती से उस पर हमला कर देते हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार साल 2016 में एक डोबरमैन कुत्ते ने गजपति डिस्ट्रिक्ट में चार कोबरे को जान से खत्म करके अपने घर के आठ लोगों की जान बचाई थी, लेकिन अफसोस की अंत में उसकी जान भी चली गई थी। Number three, rottweiler. इसका वजन 35 से 48 किलो के बीच होता है और इनकी हाइट 70 सेंटीमीटर तक होती है। दोस्तों, इस प्रजाति के कुत्ते सबसे ताकतवर ब्रीड में गिने जाते हैं। इस नस्ल के दांत और शरीर बाकी नस्लों से ज्यादा ताकतवर माने जाते हैं। आपको सुनकर हैरानी होगी कि ये 1460 न्यूटन यानी कि 148 किलो के दबाव से किसी को काटता है। ये अपने शिकार के शरीर को काटकर उसके हिस्से को अलग करने की ताकत रखते हैं, जिसके बाद आप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि घाव कितना गहरा और जानलेवा होता होगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका में इस नस्ल ने तकरीबन 55 लोगों को मौत के घाट उतार दिया है।
Number two, Japanese Tosa. Japanese Tosa जापानी मूल के कुत्ते की नस्ल है। इसकी हाइट बयासी सेंटीमीटर तक होती है और इसका वज़न 60 से 90 किलो तक होता है। ये कई किलो मांस हर रोज खा सकता है। अपने खतरनाक और घातक होने की वजह से ही इस कुत्ते को यूके और आयरलैंड में बैन किया गया है, क्योंकि वहाँ कई ऐसे केसेस देखने को मिले हैं जब इस कुत्ते ने लोगों की जान ही छीन ली। जापान में इन्हें सुमो रेसलर जितना ताकतवर माना जाता है। साल 2019 में आखिरी बार ये सुनने को मिला था कि इस नस्ल के कुत्ते के काटने की वजह से एक बूढ़ा आदमी जान से हाथ धो बैठा था। Number one, pitbull. Pitbull दुनिया का नंबर एक खतरनाक कुत्ता माना जाता है और ये अमेरिका और यूके में बैन है। इसका वज़न 16 से 30 किलो के बीच होता है। इनकी हाइट 45 से तिरपन सेंटीमीटर तक होती है। ये कुत्तों में सबसे खतरनाक ब्रीड है। इस नस्ल के कुत्ते अपने से बड़े जानवरों का भी सामना करने से भी नहीं डरते। इन्हें सुरक्षा हेतु ट्रेनिंग दी जाती है और इन्हें मिलिट्री वालों का एक स्ट्रांग हिस्सा माना जाता है। ये दुश्मनों पर इतनी बुरी तरह से वार करते हैं कि उनकी खाल मिल पाना भी मुश्किल हो जाता है। 2015 में सिर्फ़ अमेरिका में ही pitbull के हमले से 28 लोगों की मौत की पुष्टि हुई थी। तो दोस्तों, ये था कुत्तों की सबसे खतरनाक नस्लों के बारे में। वैसे क्या आपका सामना हुआ है कभी इनमें से किसी नस्ल के कुत्ते से? आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएँ। साथ ही साथ जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।